हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब अच्छे होंगे। मैं हूं Milan Singh और मैं आपको पढ़ाऊंगी इंग्लिश, ठीक है? तो जो इंग्लिश मैं आपको पढ़ाऊंगी बेटा वो हर एग्ज़ाम के लिए वैलिड होगी, हर कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के लिए वैलिड होगी। ऐसा नहीं होगा कि एफ के लिए हम क्या पढ़ें या सी डी एस के लिए हम कितना पढ़ें, सी जी एल के लिए हमें कितना पढ़ना चाहिए, ऐसा कुछ नहीं होता बेटा, ठीक है? तो ये चीज़ें अपने दिमाग से निकाल दो कि हमें इस एग्ज़ाम के लिए सिर्फ इतना ही पढ़ना है, ओके? कभी भी कोई भी सब्जेक्ट या फिर कोई भी टॉपिक जब भी आप पढ़ें तो उसको बिल्कुल बेसिक लेवल से लेके और एडवांस लेवल तक पढ़िए, ताकि आपसे कुछ भी पूछ लिया जाए एग्ज़ाम में तो आपका क्वेश्चन गलत ना हो, ठीक है बेटा? तो इसी के साथ स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम देख लेते हैं सिलेबस के बारे में, ओके, कि इंग्लिश के लिए सिलेबस क्या है आपके पास। तो सबसे पहले तो हम ये देखते हैं कि किस टाइप के क्वेश्चंस या कैसे हमें पता लगता है कि हमें तैयारी प्रिपरेशन कैसे करनी है, ठीक है बेटा? तो सबसे पहले हम देखते हैं सिलेबस को हम डिवाइड करते हैं ट्रेडिशनल में। अब ट्रेडिशनल का मतलब क्या है कि जो आपके प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस होते हैं, प्रीवियस ईयर्स के जो क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है, उनको हम ट्रेडिशनल सिलेबस बोलते हैं बेटा। और यहाँ से जो आपका सिलेबस कवर होता है बेटा वो कवर होता है sixty to seventy percent. That means कि sixty to seventy percent questions आपको कहाँ से मिल जाते हैं? प्रीवियस ईयर्स पेपर्स से, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें बेटा, लेकिन जो अगर मैं कहूँ कि सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट हमने प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस पढ़ लिए तो बेटा सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट आपको सिलेक्शन नहीं देगा, ठीक है, आप एग्ज़ाम नहीं निकाल पाएंगे सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट से, इसलिए हमें और चीज़ें भी पढ़नी पड़ेंगी। तो अगर मैं बोलूँ updated syllabus, okay, updated syllabus में अब क्या होगा बेटा? अपडेटेड सिलेबस में होगा कि मान लो मैं आपको बोलूँ कि 2001 में जो आपसे क्वेश्चन पूछे गए, क्या आप मुझे बताइए क्या अब 2021 में भी आपसे वही क्वेश्चन पूछे जाएंगे? नहीं, कुछ ना कुछ चेंजेस तो हुआ होगा ना पैटर्न में, क्वेश्चंस में, कि अब किस टाइप से एग्ज़ाम आ रहा है। तो हम लास्ट के अगर एक दो ईयर के क्वेश्चन पेपर देखें उठा के तो हमें पैटर्न समझ में आ जाएगा कि अब किस पैटर्न पे आपसे क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, ठीक है। तो उसी को हम बोल देते हैं बेटा अपडेटेड सिलेबस, ओके। और थर्ड वन है बेटा इसके बाद एक्सपेक्टेड सिलेबस।
एक्सपेक्टेड सिलेबस। अब एक्सपेक्टेड सिलेबस में क्या होता है कि आपने मान लो सब कुछ पढ़ लिया, आपकी प्रिपरेशन बहुत अच्छी है, ठीक है, आप कह रहे हो कि एग्ज़ाम तो मैं निकाल दूंगा, लेकिन आप चाहते हैं कि आप उस एग्ज़ाम के अंदर हंड्रेड परसेंट स्कोर करें। मैं सिर्फ इंग्लिश की बात कर रही हूँ बेटा, इंग्लिश पोर्शन की बात कर रही हूँ कि आप चाहते हैं कि उसमें आप हंड्रेड परसेंट स्कोर करें, तो आप क्या सोचते हो कि ये सब तो मैंने पढ़ लिया, लेकिन क्या पता एग्जामिनर नया क्या पूछ लेगा, तो हमें वो भी पढ़ना चाहिए, है ना। तो वो होता है आपका एक्सपेक्टेड सिलेबस, एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस की अब आने वाले एग्ज़ाम में एग्जामिनर आपसे और नई चीज़ क्या पूछ सकता है, ठीक है। तो उसको बेटा हम किस में रखते हैं, एक्सपेक्टेड सिलेबस के अंदर, कि अगर आप हंड्रेड परसेंट स्कोर करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको ये भी देखना पड़ेगा कि एग्जामिनर आपसे नए क्वेश्चंस क्या पुट कर सकता है, ठीक है बेटा। तो मैं आपको तीनों ही पोर्शंस पे वर्क कराऊंगी कि आपके लास्ट पे क्वेश्चंस क्या पूछे गए हैं लास्ट ईयर्स में, ठीक है, और अब अपडेटेड सिलेबस आपका क्या है और एक्सपेक्टेड में आपसे क्या पूछा जा सकता है, ठीक है बेटा। तो ये तो था कि हमारे किस टाइप से सिलेबस हम इसको डिवाइड करते हैं। अब बात करते हैं बेटा इंग्लिश के सिलेबस की कि इंग्लिश में आपसे क्या-क्या पूछा जाता है, ठीक है। तो बेटा सबसे पहले हम सिलेबस के अंदर बात करते हैं बेटा ग्रामर पोर्शन की, इंग्लिश में ग्रामर पोर्शन। अब बेटा अगर आप अलग अलग बुक्स उठा के देखेंगे तो किसी में आपको दस चैप्टर्स गिवन है, किसी में पंद्रह गिवन है, किसी में नंबर ऑफ चैप्टर्स कुछ हैं, किसी में कुछ हैं। तो ऐसा कुछ नहीं है बेटा कि हाँ पर्टिकुलर टेन चैप्टर्स ही हैं या पर्टिकुलर फिफ्टीन चैप्टर्स ही हैं, ऐसा कुछ नहीं होता है। ये सिर्फ टॉपिक्स पे डिपेंड करता है कि, कि क्या करते हैं टीचर्स मर्ज कर देते हैं कई टॉपिक्स को एक चैप्टर के अंदर, है ना। तो मैं जो बेटा आपको टॉपिक्स कराऊंगी वो अराउंड अराउंड ट्वेंटी एट टॉपिक्स कराऊंगी मैं आपको इंग्लिश के, ठीक है। इनको आप चैप्टर्स लगा लीजिए, टॉपिक्स लगा लीजिए, डजेंट मैटर। तो अभी मैं सबके नाम नहीं लिख रही हूँ, वन बाय वन करते जाएंगे तो आपको पता चलता जाएगा कि कौन-कौन से टॉपिक्स हैं। इसके बाद बेटा आपके पास आती है वोकैब पोर्शन, ठीक है। वोकैब पोर्शन में आपसे क्या-क्या पूछ लिया जाता है, एक तो पूछा जाता है वन वर्ड सब्सटीट्यूशन, दूसरा आपसे पूछा जाता है बेटा idioms and phrases, idioms and phrases, then third आपसे पूछ लिया जाता है एंटोनिम सिनोनिम, देन आपसे पूछ लिया जाता है स्पेलिंग करेक्शन, स्पेलिंग करेक्शन, ठीक है बेटा। तो ये चीज़ें आपसे वोकैब पोर्शन में पूछ ली जाती हैं। अब हमें क्वेश्चन बहुत ध्यान से पढ़ना है बेटा। जैसे मान लो उसने स्पेलिंग करेक्शन का क्वेश्चन आपसे पूछ लिया, तो ये बहुत ध्यान से पढ़ना है कि आपसे वो करेक्ट पूछ रहा है या इनकरेक्ट पूछ रहा है, क्योंकि स्टूडेंट्स का माइंड सेट होता है कि करेक्ट पूछा होगा तो हम करेक्ट टिक करके आ जाते हैं और हमारा जो क्वेश्चन है वो गलत हो जाता है, ठीक है। तो हमें ये ज़रूर ध्यान से देखना है कि उसमें करेक्ट पूछ रहा है वो या फिर इनकरेक्ट पूछ रहा है। क्लियर बेटा यहाँ तक? ठीक है। तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए अगर आप लेना चाहते हैं तो। ओके, इसके बाद बेटा हम बात करें थर्ड पोर्शन की, that is comprehension. Comprehension, comprehension. अब इसमें आपसे क्या-क्या पूछा जाता है बेटा? एक तो आ जाते हैं आपके पास पैसेज, सेकंड आ जाते हैं आपके पास क्लोज टेस्ट, एंड थर्ड आ जाते हैं आपके पास पैराजम्बल, पैराजम्बल। ओके, तो अब पैसेज में आपको पता है बेटा, आपको पैराग्राफ दे देता है वो, आपको उसके उस पर बेस्ड क्वेश्चंस दे देता है, तो आपको वो पैराग्राफ पढ़ के आंसर करने होते हैं। सेकंड क्लोज टेस्ट में वो आपसे आपको क्या करता है, फिलिंग द ब्लैंक्स दे देता है पैराग्राफ के अंदर और आपको अप्रोप्रिएट आंसर उसमें फिल करना होता है। चार ऑप्शंस आपको वो देता है हर फिलिंग द ब्लैंक्स के लिए। एंड पैराजम्बल में वो क्या करता है कि आपको अलग-अलग पार्ट्स दे देगा एक सेंटेंस के और आपको उनको एक सीक्वेंस में अरेंज करना है ताकि एक करेक्ट सेंटेंस बन जाए। तो ये आता है बेटा हमारा कॉम्प्रीहेंशन पार्ट के अंदर, ठीक है। तो मैं आपको ती-, सिलेबस के तीनों ही पार्ट्स पे प्रैक्टिस भी कराऊंगी और समझाऊंगी भी कि इनको हमें किस तरीके से प्रिपेयर करना है और इनके अंदर हमें क्या-क्या पढ़ना है, ठीक है बेटा। क्लियर है यहाँ तक सभी को बातें? ठीक है, ओके। तो इसके बाद हम बात करते हैं कि सबसे पहले कौन सा टॉपिक पढ़ना चाहिए, क्योंकि स्टूडेंट्स के दिमाग में ये क्वेश्चन सबसे पहले पुट होता है या दिमाग में आता है कि हमें कौन सा टॉपिक जो है वो सबसे पहले पढ़ना चाहिए। बेटा मेरा मानना ये है कि आप कोई भी टॉपिक पढ़ लीजिए पहले उठा के, लेकिन आपको उसका सिर्फ बेस क्लियर होना चाहिए उस टॉपिक का, आपको उसका बेस पता होना चाहिए, बेसिक पता होना चाहिए कि उस टॉपिक का बेसिक क्या है, देन आप उस टॉपिक को इजीली कवर अप कर पाएंगे, ठीक है। तो मेरी तरफ से ऐसा कोई फिक्स टॉपिक नहीं है कि सबसे पहले आप इंग्लिश में इसी से शुरू करें, ठीक है। आपको जो भी टॉपिक समझ आता है, अगर आपको उसका बेसिक क्लियर है तो आपको उसमें प्रॉब्लम नहीं आएगी। ओके बेटा, ठीक है। और मेरे साथ पढ़ते हुए आपको एक चीज़ और ध्यान रखनी है बेटा कि मैं आपको रूल्स नहीं रटवाऊंगी।
रूल्स नहीं कराऊंगी बेटा, ठीक है, सिर्फ और सिर्फ मैं आपको कॉन्सेप्ट से पढ़ाऊंगी, सिर्फ और सिर्फ ओनली कॉन्सेप्ट्स, कॉन्सेप्ट से पढ़ाऊंगी, ठीक है, ताकि वो चीज़ आपके दिमाग से कभी भी ना निकले, आपके दिमाग में बिल्कुल सेट हो जाएं चीज़ें, ठीक है। क्योंकि रूल्स अगर हम रटेंगे बेटा तो मुझे ये बताओ, पहली बात तो ये कि हम कितने रूल्स रटेंगे, पहली बात तो ये कि हम कितने रूल्स रटेंगे, ठीक है। और दूसरी बात ये कि आपने मान लो रूल्स रट भी लिए, आपने रूल्स रट भी लिए, लेकिन मुझे ये बताओ कि अगर एग्जामिनर ने आपको थोड़ा सा क्वेश्चन चेंज करके दे दिया, थोड़ी सी उसमें मॉडिफिकेशन कर दी, तो आपका रूल उस पर सेट नहीं होगा, आपका रूल उस पर नहीं लग पाएगा। इसलिए आपको कॉन्सेप्ट्स क्लियर करने हैं अपने, ठीक है, कि ये चीज़ कैसे हुई, क्यों हुई होगी, ठीक है। इसमें हम वर्ड की सेकंड फॉर्म यूज़ कर रहे हैं तो क्यों कर रहे हैं, थर्ड यूज़ कर रहे हैं तो क्यों कर रहे हैं, अगर ऐसा हुआ तो ऐसा क्यों कर रहे हैं, ठीक है। आपको कॉन्सेप्ट्स क्लियर करने हैं बेटा, रूल्स नहीं रटने हैं। तो सबसे पहली चीज़ ये ध्यान रखनी है कि अब मैं आपको रूल्स नहीं कराऊंगी, आपको हर सेंटेंस का मैं आपको कॉन्सेप्ट दूंगी कि ये चीज़ ऐसा क्यों हुई है, ठीक है बेटा। ओके, तो आज का चैप्टर शुरू करते हैं हम, सबसे पहला टॉपिक शुरू करते हैं। और जो मैं टॉपिक आपको कराने जा रही हूँ बेटा, वो टॉपिक है आपका टेंस। कौन सा टॉपिक है? टेंस। अब मैं आपको टेंस पहले क्यों करा रही हूँ, क्योंकि बेटा इस पे बहुत सारे टॉपिक आपके बेस्ड हैं। जैसे कि अगर मैं बोलूँ नरेशन, नरेशन का पूरा टॉपिक आपका टेंस पे बेस्ड है। ऐसे ही मैं अगर आपको कह दूँ वॉइस, तो वॉइस का टॉपिक पूरा आपका इस पे बेस्ड है। ऐसे ही अगर मैं बोल दूँ वर्ब, बेसिक हो या एडवांस हो, ठीक है, कोई भी टॉपिक हो आपका इसके, इसमें से, तो वो भी आपका किस पे डिपेंड करता है बेटा, पूरा का पूरा टॉपिक टेंस पे डिपेंड करता है, ठीक है। क्लियर है यहाँ तक? ओके, तो इसलिए हम सबसे पहले क्या पढ़ेंगे, टेंस पढ़ेंगे। ओके, तो बात करते हैं बेटा कि टेंस होता क्या है, ठीक है, टेंस होता क्या है। अब ये मत कहना कि काल होता है, ठीक है, मैं आपसे हिंदी नहीं पूछ रही कि टेंस की हिंदी क्या होती है, हिंदी में इसे क्या कहते हैं। दूसरी बात बेटा कि मैं आपको डेफिनेशन नहीं रटवा रही या डेफिनेशन नहीं करवा रही यहाँ पे, क्योंकि हर बुक में आपको डेफिनेशन मिल जाती है। अब डेफिनेशन हम रट तो लेते हैं, लेकिन हमें ये नहीं पता कि उस डेफिनेशन में जो भी उसने लिखा है वो कैसे आया है, हम उसको कैसे समझें, ठीक है बेटा। तो टेंस पे जाने से पहले आपको क्या करना पड़ेगा, कुछ चीज़ें समझनी पड़ेंगी कि उन्हें हम कैसे के और क्या कहते हैं, ठीक है। ओके, तो आइए बेटा शुरू करते हैं। सबसे पहले तो हम टेंस अगर हमें जानना है बेटा, तो टेंस को जानने से पहले हमें कुछ चीज़ें जाननी पड़ेंगी, और उसमें सबसे पहला है बेटा आपका टाइम, समय।
सबसे पहले हमें जानना पड़ेगा बेटा टाइम को कि टाइम किस तरीके से वर्क करता है। ओके, तो टाइम की अगर हम बात करें बेटा तो ध्यान से सुनना आप मेरी बातों को। टाइम को हम अजम्पशंस के बेसिस पे बेटा डिवाइड कर देते हैं। टाइम को अजम्पशंस के बेसिस पे सिर्फ अज्यूम कर लेते हैं, तो अजम्पशंस के बेसिस पे हम टाइम को डिवाइड कर देते हैं और जो डिवीज़न हमने किया उसको बेटा हम क्या बोल देते हैं, टाइम लाइन। टाइम लाइन, ठीक है। अजम्पशंस के बेसिस पे हमने टाइम को क्या कर दिया, डिवाइड कर दिया, और टाइम को जैसे ही हमने डिवाइड किया तो उसको हम क्या बोलते हैं बेटा, टाइम लाइन। अब इस टाइम लाइन में कौन-कौन सी डिवीज़न होती है हमारे पास, देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं बेटा प्रेजेंट की, ठीक है। अब प्रेजेंट से पीछे क्या होता है, पास्ट, और प्रेजेंट से आगे क्या होता है, फ्यूचर। वेरी गुड, ठीक है, इतना समझ में आया सभी को? ओके, अब देखो मैं आपको एग्जाम्पल से समझाती हूँ कि अगर मैं बोलूँ कि मैं पढ़ा रही हूँ, ठीक है, तो मैं किस में बोल रही हूँ बेटा, प्रेजेंट में, ठीक है। बात मैं किसकी कर रही हूँ, प्रेजेंट की कर रही हूँ। अब एक बात बताओ मुझे कि अगर मैं बोल दूँ मैंने पढ़ाना बंद कर दिया या ख़त्म हो गया, मेरा वर्क पूरा हो गया, तो मैं क्या बोल दूँगी कि मैं पढ़ा रही थी। तो जो मेरा प्रेजेंट था, जो मैं काम कर रही थी, जो मैं, जब मैं प्रेजेंट में थी, जब मेरा एक्शन कंप्लीट हुआ तो वो क्या बन गया बेटा, पास्ट बन गया। तो ये चीज़ आपको समझ में आई कि जो प्रेजेंट था वही तो क्या बन गया, पास्ट बन गया। जो प्रेजेंट था वही क्या बन गया, पास्ट बन गया। ऐसे ही अगर मैं बोलूँ कि मैं कल दिल्ली जाऊँगी, मैं कल दिल्ली जाऊँगी, अब बात तो मैं फ्यूचर की कर रही हूँ कि कल मैं ये काम करूँगी, लेकिन बोल कब रही हूँ बेटा, प्रेजेंट के अंदर। बोल कहाँ रही हूँ, प्रेजेंट के अंदर। समझ में आया इतना? ठीक है। तो अब देखो मैंने बोला कि जो पास्ट होता है बेटा वो होता है बीता हुआ प्रेजेंट। जो आपका प्रेजेंट बीत गया, जो आपका प्रेजेंट बीत गया उसी को हम क्या बोलते हैं, पास्ट बोलते हैं। तो आज से ये ध्यान रखेंगे, ये नहीं कहेंगे कि बीता हुआ समय पास्ट होता है, नहीं बेटा, बीता हुआ प्रेजेंट ही क्या होता है, पास्ट होता है। क्योंकि मैं जो काम कर रही थी वो फिनिश हो गया और जैसे ही काम फिनिश हुआ तो वो क्या बन गया, पास्ट बन गया। तो प्रेजेंट में जो काम कर रहे थे वही तो पास्ट बन गया ना, तो इसलिए बीता हुआ प्रेजेंट ही क्या होता है, पास्ट होता है। अब बेटा प्रेजेंट के बेसिस पे ही हम फ्यूचर को अज्यूम करते हैं। ध्यान से सुनना मैं क्या कह रही हूँ, प्रेजेंट के बेसिस पे ही हम फ्यूचर को सिर्फ एज्यूम करते हैं, हमारे प्रेजेंट पे ही फ्यूचर बेस्ड होता है। क्यों? जैसे कि मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको कहा था, क्या कहा था कि मैं कल दिल्ली जाऊंगी। अब मान लो बाय चांस कोई ऐसे रीजंस हो गए कि मैं दिल्ली नहीं जा पाई, तो बेटा क्या हुआ, वो काम फुलफिल हुआ नहीं। सिर्फ एज्यूम ही तो कर रहे हैं ना हम कि मैं कल दिल्ली जाऊंगी, कल मैं ये काम करूंगा, परसों मैं ये काम करूंगा, नेक्स्ट मंथ मैं ये काम करूंगा, है ना। समझ में आया? तो बेटा प्रेजेंट पे ही बेस्ड होता है आपका फ्यूचर और उसको हम सिर्फ एज्यूम कर सकते हैं। समझ में आया? इसलिए बेटा जो टेक्निकली अगर मैं बोलूँ, टेक्निकली फ्यूचर को टेंस कंसीडर नहीं किया जाता। जो हमारी ट्रेडिशनल इंग्लिश थी उसमें फ्यूचर को टेंस क्रिएट नहीं माना जाता था, फ्यूचर को टेंस, ठीक है। लेकिन जो हमारी मॉडर्न इंग्लिश है जो अब पढ़ते हैं हम, उसमें फ्यूचर को टेंस कंसिडर किया जाता है, इसलिए आपको फ्यूचर से एग्जाम में क्वेश्चंस भी मिल जाते हैं, ठीक है बेटा। लेकिन टेक्निकली फ्यूचर कोई टेंस नहीं होता, दो ही टेंस होते हैं हमारे पास, प्रेजेंट और पास्ट। लेकिन हम में क्वेश्चंस मिलते हैं और मॉडर्न इंग्लिश इसको टेंस मानती है, तो इसलिए हम फ्यूचर को भी पढ़ेंगे। यहाँ तक क्लियर है बेटा सभी को? वेरी गुड। अब मैं एक और एग्जाम्पल देती हूँ बेटा। अब देखिए, ध्यान दीजिए कि प्रेजेंट में मैं अगर मैं बात कर रही हूँ बेटा, तो मैं क्या बोलूँगी, आज के दिन को क्या बोलूँगी, टुडे। अब जैसे ही ये टुडे बीत जाएगा तो हम इसको क्या बोल देंगे बेटा, येस्टरडे। और ऐसे ही आने वाले कल को हम क्या बोल देते हैं, टुमारो। आने वाले कल को हम क्या बोल देते हैं, टुमारो। तो अब ध्यान देना बेटा, जब मैं आज बोल रही हूँ, प्रेजेंट में बात कर रही हूँ, तो मैंने इसको क्या बोला, टुडे, ठीक है। पूरा दिन बीत गया, बीत गया, नेक्स्ट डे आ गया, तो जो येस्टरडे बन गया बेटा आपका, जब मैं कल के दिन पे थी तब भी तो मैं येस्टरडे को क्या बोल रही थी, टुडे बोल रही थी। तो समझ में आ रहा है बेटा, जब आपका ये टुडे बीत गया, दैट मीन्स कि जो आपका प्रेजेंट था वो बीत गया, तो वो क्या बन गया, येस्टरडे बन गया। वेरी नाइस। अब मैं जैसे ही टुमारो आएगा, नेक्स्ट डे आएगा, तो जैसे ही मैं किस पे पहुंची, टुमारो पे पहुंची, नेक्स्ट डे हो गया, तो उसी टुमारो को अब हम क्या बोलेंगे, टुडे बोलेंगे। दैट मीन्स कि जो हमारा टुमारो था वही क्या बन गया, प्रेजेंट बन गया। हम टुमारो को ही क्या बोल रहे हैं, टुडे बोल रहे हैं। समझ में आया? तो बेटा आपकी जो पास्ट है या फिर फ्यूचर है, ये दोनों ही किस पे बेस्ड होते हैं, प्रेजेंट पे ही बेस्ड होते हैं, ठीक है। तो यहाँ तक आपको क्लियर है चीज़ें, सभी को समझ में आई? वेरी नाइस। तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए बेटा एक बार।
ग्रेट। तो ये बात थी बेटा आपके टाइम की। तो टाइम के बारे में सबको समझ में आया? तो अब से ध्यान रखेंगे कि पास्ट हमारा बीता हुआ प्रेजेंट ही होता है, कोई बीता हुआ समय नहीं होता। कोई डाउट यहाँ तक क्लियर है? ठीक है, अगर कोई डाउट हो तो आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं, नेक्स्ट में आपका वो डाउट ज़रूर लिया जाएगा। ओके, और अगर आपको मेरा चैनल पसंद आ रहा है तो आप इसे सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको लेक्चर समझ आया या नहीं आया। ओके ओके, चलिए अब नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं। अब टेंस को जानने के लिए आपने टाइम को जान लिया, अब हम किसको जानेंगे? एक्शन को जानेंगे कि एक्शन क्या होता है। तो बेटा एक्शन होता है कोई भी काम करना, कोई भी काम करना क्या होता है? एक्शन कहते हैं हम कि कोई भी काम हुआ या हो रहा है या होगा तो उसको बेटा हम क्या बोल देते हैं? एक्शन बोल देते हैं। ठीक है, ओके। तो एक्शन बेटा जो होता है आपका वो तीन टाइप का होता है। एक्शन की कितनी टाइप्स होती हैं? थ्री टाइप्स होती हैं आपके एक्शन की, और वो कौन-कौन सी होती हैं देखते हैं। सबसे पहले एक्शन की बात करते हैं बेटा, नाम बाद में लिखूंगी, पहले मैं आपको समझा रही हूँ कि होता क्या है। ओके, तो देखिए बेटा, ये एक रोड है, ठीक है, यहाँ पे एक पर्सन खड़ा है। ओके, तो मुझे बताइए बेटा कि जब तक ये यहाँ पे स्टैंडिंग पोजीशन में है, खड़ा है, तो क्या कोई वर्क हो रहा है, क्या कोई एक्शन हो रहा है? नहीं हो रहा है, क्योंकि वो सिर्फ खड़ा है। क्योंकि काम तो तब चालू होगा ना जबकि कुछ हम कर रहे होंगे। ठीक है, तो सिर्फ ये खड़ा है तो कोई भी काम नहीं हो रहा है। अब देखिए जैसे ही ये रन करना शुरू करेगा या फिर मैं बोलूँ चलना शुरू करेगा तो कोई काम होगा, हम कहेंगे देखो वो दौड़ रहा है, है ना, या फिर हम क्या बोलेंगे कि वो चल रहा है, है ना। तो जैसे ही ये दौड़ना स्टार्ट करेगा तो ये किस में आ जाएगा बेटा? कंटिन्यू में आ जाएगा, है ना। एक्शन स्टार्ट हो गया ना कि वो दौड़ रहा है। ओके, तो एक्शन स्टार्ट हो गया तो एक्शन किस में आ गया बेटा? कंटिन्यू में आ गया। ठीक है, तो इसी को हम बेटा क्या बोल देते हैं? कॉन्टिन्यूस एक्शन बोल दो या फिर प्रोसेस बोल दो, कुछ भी बोल दो, कॉन्टिन्यूस एक्शन बोल दो या फिर प्रोसेस बोल दो। क्लियर है? ठीक है, समझ में आया सभी को? तो जब तक ये पर्सन खड़ा था तो कोई काम नहीं हो रहा था, ठीक है। जैसे ही ये रन करना शुरू करेगा तो काम होना, एक्शन होना शुरू होगा और ये वो क्या होगा? कंटिन्यू में होगा। इसलिए हम पहले टाइप को क्या नाम दे देते हैं बेटा? कॉन्टिन्यूस प्रोसेस या फिर कॉन्टिन्यूस एक्शन। कोई डाउट बेटा इसमें? क्लियर हुआ सभी को? ठीक है, तो हमें रटनी नहीं है बेटा चीज़ें। अब यहाँ से आपको समझ में आ रहा है कि टेंस में जो हम कॉन्टिन्यूस यूज़ करते हैं वो कैसे आया और कहाँ से आया। क्लियर? ओके, वेरी नाइस। तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, देन हम आगे बात करते हैं।
ये थी आपकी पहली प्रोसेस। अब हम बात करते हैं बेटा सेकंड टाइप की कि सेकंड टाइप क्या होगा। नाम मैं फिर से बाद में लिखूंगी, पहले आपको समझाने की कोशिश करती हूँ, ध्यान से समझिएगा कि बेटा आप मुझे ये बताइए कि ये जो पर्सन दौड़ रहा था, क्या ये दौड़ता ही रहेगा? क्या ये सारी उम्र दौड़ता ही रहेगा? नहीं बेटा, रुकेगा भी तो सही ना। और जैसे ही ये रुकेगा दैट मीन्स एक्शन स्टॉप हो गया, एक्शन कंप्लीट हो गया। तो बेटा जब कोई चीज़ कंप्लीट हो जाती है तो हम उसको क्या बोलते हैं? परफेक्ट है। एक और एग्जांपल देती हूँ कि मान लो मैंने कोई पेंटिंग बनाई है, क्या बनाई है? पेंटिंग बनाई है और वो कंप्लीट हो गई, ठीक है, मेरी तरफ से मैंने वो कंप्लीट कर दी, तो मैं क्या बोलूँगी, भाई बिल्कुल परफेक्ट बनी है, या देखने वाला क्या कहेगा, बिल्कुल परफेक्ट बनी है। तो आप उस पेंटिंग को परफेक्ट कब कहेंगे? जब वो पूरी बन चुकी होगी। तो दैट मीन्स कि कोई काम जब कंप्लीट हो जाए तब हम उसको क्या बोलते हैं? परफेक्ट। तो उसी को जब आपका जो एक्शन कंटिन्यू में था वो कंप्लीट हो जाएगा, स्टॉप हो जाएगा, तब हम उसको क्या बोलेंगे बेटा? परफेक्ट। तो उसी को नाम हम क्या दे देंगे? परफेक्ट प्रोसेस। ठीक है, दैट मीन्स एक्शन कंप्लीटेड। ठीक है, एक्शन जो है वो आपका कंप्लीट हो गया है, तो उसको बेटा हम क्या बोल देंगे? परफेक्ट प्रोसेस। कोई डाउट यहाँ तक? क्लियर सभी को? वेरी नाइस। अब देखिए बेटा थर्ड टाइप क्या होती है आपके एक्शन की। थर्ड टाइप फिर से मैं नाम बाद में लिखूंगी, पहले समझने की कोशिश करना कि ये है बेटा हमारे पास दो रूम्स हैं, room one and room two, two rooms हैं हमारे पास। और बेटा रूम वन के अंदर बहुत सारे बॉक्सेस रखे हुए हैं। क्या रखे हुए हैं? बहुत सारे बॉक्सेस रखे हुए हैं। और बेटा ये बॉक्सेस जो हैं मुझे कहाँ पे शिफ्ट करने हैं? रूम टू के अंदर शिफ्ट करने हैं। ये सारे के सारे बॉक्सेस मुझे कहाँ पे शिफ्ट करने हैं? रूम टू के अंदर शिफ्ट करने हैं। तो मैं क्या करूँगी, मैंने एक पर्सन को बुलाया बेटा, दैट इज़ पर्सन ए। मैंने इस पर्सन को बुलाया और मैंने इसको बोला कि आप ये सारे के सारे बॉक्सेस जो हैं वो कहाँ शिफ्ट कर दीजिए, रूम टू के अंदर शिफ्ट कर दीजिए। ये कहता है कि ओके मैम मैं कर देता हूँ ये काम, और मैं इसको बोल के चली जाती हूँ वहाँ से। ठीक है, तो इसने बॉक्सेस बेटा रखना शुरू किए, शुरू किए, रखता जा रहा है, रखता जा रहा है, इसमें रख रहा है बॉक्सेस रख रहा है। तीन घंटे हो गए इसको बॉक्सेस रखते हुए। तीन घंटे के बाद मैं आती हूँ और मैं इससे पूछती हूँ कि क्या कम, काम कंप्लीट हो गया? तो ये कहता है कि नहीं मैम, काम तो कंप्लीट नहीं हुआ, लेकिन मैंने कुछ बॉक्सेस तो रख दिए हैं और कुछ बॉक्सेस रहते हैं अभी। इसने क्या कहा मुझे कि मैम कुछ बॉक्सेस तो मैंने रख दिए रूम टू में और कुछ बॉक्सेस रहते हैं। दैट मीन्स कि इतना काम तो कंप्लीट हो गया।
और आधा काम जो है वो चल रहा है अभी भी। तो अभी मैंने ऊपर बताया बेटा आपको कि जो काम कंप्लीट हो जाए, जितना एक्शन कंप्लीट हो जाए उसको हम क्या बोल देते हैं बेटा? परफेक्ट। समझ में आ रहा है? ठीक है। और जितना काम चल रहा है और कोई का एक्शन अगर चल रहा है तो उसको हम बेटा क्या बोल देते हैं? कॉन्टिन्यूस। ठीक है। तो जितना काम कंप्लीट हो गया वो परफेक्ट, और जो काम अभी चल रहा है कंटिन्यू में उसको हम क्या बोलते हैं? कॉन्टिन्यूस। तो यहाँ से हमारी थर्ड टाइप क्या बन गई बेटा? Perfect continuous process. Perfect continuous process. अब बताओ मुझे, क्या रटने की ज़रूरत है? नहीं है ना? समझ में आया कि जितना काम कंप्लीट हो गया परफेक्ट, और जितना अभी चल रहा है दैट इज कॉन्टिन्यूस। तो प्रोसेस क्या बनी? परफेक्ट कॉन्टिन्यूस। दैट मीन्स कि कुछ काम कंप्लीट हो गया और कुछ काम अभी भी चल रहा है। तो ये बेटा हमारी हैं तीन टाइप्स एक्शन की। स्क्रीनशॉट ले लीजिए एक बार, फिर आगे चलते हैं। समझ आया सभी को? ठीक है, अब बात करते हैं बेटा आगे। अब आपके दिमाग में एक चीज़ और आ रही होगी कि जब हम टेंस पढ़ते हैं, ठीक है, कॉन्टीन्यूस भी आ गया, परफेक्ट भी आ गया, परफेक्ट कॉन्टीन्यूस भी आ गया, लेकिन एक चीज़ रह गई, और वो कौन सी रह गई बेटा? इनडेफिनेट। कौन सी रह गई? इनडेफिनेट। अब इनडेफिनेट को बेटा हमने एक्शन की टाइप क्यों नहीं माना? इनडेफिनेट को हमने एक्शन की टाइप क्यों नहीं माना? क्योंकि जो इनडेफिनेट है बेटा वो कोई भी एक्शन या प्रोसेस शो नहीं करती, कोई भी एक्शन या प्रोसेस शो नहीं करती। इनडेफिनेट जो है बेटा वो सिर्फ और सिर्फ आपको इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है। क्या प्रोवाइड करता है आपको? सिर्फ और सिर्फ इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है। ठीक है, कैसे? फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बोलूँ कि मैं खाती हूँ, ठीक है, मैं पढ़ाती हूँ, मैं फ्रूट खाती हूँ, तो बेटा मुझे ये बताओ कि क्या कोई एक्शन हो रहा है, क्या कोई वर्क हो रहा है कि मैं खाती हूँ, मैं पढ़ाती हूँ, मैं सोती हूँ? कोई भी एक्शन नहीं हो रहा है इसके अंदर। और जब एक्शन नहीं हो रहा है बेटा तो मैं सिर्फ आपको क्या प्रोवाइड कर रही हूँ? इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर रही हूँ, और सिर्फ इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर रही हूँ, इसीलिए हम इसको क्या बोल देते हैं बेटा? इनडेफिनेट बोल देते हैं। तो ये कोई भी एक्शन का टाइप नहीं है, क्योंकि कोई वर्क हो ही नहीं रहा, और कोई वर्क हो ही नहीं रहा तो हम उसको एक्शन नहीं बोल सकते। तो ध्यान रखना कि जो हमारा इनडेफिनेट वाला पार्ट है वो सिर्फ और सिर्फ हमें क्या प्रोवाइड करता है? इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता है। तो जब भी हमें सिर्फ और सिर्फ इन्फॉर्मेशन देनी है तो हम क्या यूज़ करते हैं बेटा? इनडेफिनेट यूज़ करते हैं। क्लियर हुआ? तो यहाँ तक बेटा हमने सीख लिया कि टाइम क्या होता है, ठीक है, कैसे डिवाइड करते हैं। आपने एक्शन का भी पता लगा लिया कि एक्शन क्या होता है, कोई डाउट यहाँ तक? क्लियर है सभी को? वेरी नाइस। ओके, तो अब बेटा नेक्स्ट क्लास में हम देखेंगे कि टाइम और एक्शन के बीच में रिलेशन क्या होता है। टाइम और एक्शन के बीच में रिलेशन क्या होता है, ये मैं आपको नेक्स्ट क्लास में बताऊंगी। तो अगर आपको मेरा चैनल पसंद आ रहा है तो आप इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, ठीक है। और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको समझ आया या नहीं आया, या कोई डाउट है, या आपको लेक्चर कैसा लगा, ठीक है। तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा बेटा। क्लियर है सभी को? ठीक है। और कोई डाउट होगा तो मैं नेक्स्ट लेक्चर में ज़रूर लूँगी आपका डाउट, कि अगर कोई डाउट आपका रह गया हो तो, ठीक है बेटा। क्लियर है सभी को, चीज़ें समझ आई हैं? ठीक है, ओके। स्क्रीनशॉट लेना है तो आप ले लीजिए इसका, ठीक है बेटा। तो अब नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे, इसी को आगे कंटिन्यू करेंगे, ठीक है बेटा। Okay, bye bye, thank you class.